आज ही के दिन ग्यारह सौ तिहत्तर में इटली में बनी पीसा की झुकी हुई मीनार का निर्माण शुरू हुआ। आज ही के दिन अठारह सौ इकतीस में अमेरिका में पहली बार स्टीम इंजन ट्रेन चली। आज ही के दिन अठारह सौ छिहत्तर में बंगाल के ब्रिटिश गवर्नर लॉर्ड लिटन द्वितीय का जन्म हुआ। लॉर्ड लिटन द्वितीय का पूरा नाम Victor Alexander George Robert Bulwer था। ये बंगाल के ब्रिटिश गवर्नर थे जिन्होंने तथाकथित लिटन रिपोर्ट तैयार की थी। उन्नीस सौ पच्चीस में आज ही के दिन प्रसिद्ध काकोरी कांड की घटना घटित हुई थी। आज ही के दिन उन्नीस सौ बयालीस में मुंबई में भारत छोड़ो आंदोलन के साथ करो या मरो का नारा देने के बाद राष्ट्रपिता महात्मा गांधी पचास समर्थकों के साथ गिरफ्तार किए गए। आज ही के दिन उन्नीस सौ बयालीस में स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने मलाया, जो अब मलेशिया है, में जापान की मदद से इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना की। आज ही के दिन उन्नीस सौ पैंतालीस में अमेरिका ने जापान के नागासाकी शहर पर दूसरा परमाणु बम गिराया। आज ही के दिन उन्नीस सौ तिरसठ में रूस की राजधानी मॉस्को में परमाणु हथियारों की परीक्षण प्रतिबंध संधि पर हस्ताक्षर करने वाला भारत पहला देश बना। उन्नीस सौ तिहत्तर में आज ही के दिन सोवियत संघ ने मार्स जीरो सेवन का प्रक्षेपण किया। आज ही के दिन उन्नीस सौ पचहत्तर में भारतीय अभिनेता महेश बाबू का जन्म हुआ। महेश बाबू एक भारतीय तेलुगु फिल्म अभिनेता हैं। इन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत बाल्यकाल से ही कर दी। महेश बाबू सात नंदी पुरस्कार, पांच फिल्मफेयर पुरस्कार, तीन सिनेमा पुरस्कार, तीन दक्षिण भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और एक अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार जीते हैं। आज ही के दिन उन्नीस सौ छियानवे में मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर को भारतीय cricket टीम का कप्तान चुना गया। आज ही के दिन दो हज़ार में संसद ने मध्य प्रदेश पुनर्गठन विधेयक दो हज़ार को मंजूरी दी, जिससे एक अलग छत्तीसगढ़ राज्य के निर्माण का रास्ता साफ हुआ। और आज ही के दिन दो हज़ार पाँच में नासा का मानवयुक्त अंतरिक्ष यान डिस्कवरी चौदह दिन की अपनी साहसिक और जोखिम भरी यात्रा के बाद कैलिफोर्निया स्थित एयरबेस पर सकुशल उतरा।